सजातीय श्रेणी और क्रियात्मक समूहों के विषय में जान लेने के बाद आइए अब हम क्रियात्मक समूह युक्त कार्बनिक यौगिकों का नामकरण करते हैं। आप जानते हैं कि कार्बनिक यौगिकों के नामकरण के लिए IUPAC system का अपनाया जाता है, यानी कि International Union of Pure and Applied Chemistry, इनके द्वारा निर्धारित मानदंडों या नियमों के आधार पर ही हम कार्बनिक यौगिकों का नामकरण करते हैं। तो आइए जानते हैं ये कौन-कौन से नियम हैं। यदि हमें कार्बनिक यौगिक का नामकरण करना है तो सबसे पहले हम जिस तरह से हाइड्रोकार्बन में हमने कार्बन परमाणुओं की लंबी श्रृंखला चुना था, तो उसी तरह से क्रियात्मक समूह युक्त यौगिकों का नामकरण करने के लिए भी हम सबसे पहले कार्बन परमाणुओं की लंबी श्रृंखला चुनते हैं। और लंबी श्रृंखला चुनते समय ये इस बात का ध्यान रखा जाता है कि उस श्रृंखला में प्रायः सभी क्रियात्मक समूह और प्रतिस्थापी सम्मिलित हो जाएं। जैसे कि यहाँ पर हम देख सकते हैं पांच कार्बन की एक श्रृंखला दिखाई दे रही है, जिसके दूसरे नंबर के कार्बन पर एक हाइड्रोक्सिल समूह उपस्थित है। तो यहाँ पर हम कार्बन परमाणु की सीधी श्रृंखला चुनेंगे जिसमें कि एक हाइड्रोक्सिल समूह भी उपस्थित होगा। इसके पश्चात यहाँ पर हम बता दें कि जब हम लंबी श्रृंखला का चुनाव करते हैं तो यह आवश्यक नहीं है कि लंबी श्रृंखला हमेशा सीधी ही हो। हमें इस बात का ध्यान रखना है कि लंबी श्रृंखला में प्रायः सभी प्रतिस्थापी सम्मिलित हो जाएं और इस तरह से हमारी जो श्रृंखला है वह मुड़ी हुई भी हो सकती है। इसके बाद लंबी श्रृंखला चुनने के बाद हम श्रृंखला में उपस्थित सभी कार्बन परमाणुओं का अंकन करते हैं। अंकन करते समय भी हमें इस बात का ध्यान रखना है कि जब हम अंक दे रहे हों तो क्रियात्मक समूहों या प्रतिस्थापियों को निम्नतर अंक प्राप्त होने चाहिए। उदाहरण के लिए यहाँ पर हमारे पास एक यौगिक है। आप देख सकते हैं कि इसमें हमें पांच कार्बन दिखाई दे रहे हैं और जिसके दूसरे नंबर के कार्बन पर एक क्रियात्मक समूह हाइड्रोक्सिल समूह उपस्थित है। यदि हमें इसका अंकन करना है तो हम दो तरीके से कर सकते हैं। यदि हम अंकन बाईं ओर से करते हैं तो यहाँ पर हम देखेंगे कि जो क्रियात्मक समूह जिस कार्बन से जुड़ा है उस कार्बन को चार नंबर मिलते हैं, यानी कि यह फोर्थ कार्बन होगा। दूसरी तरफ यदि हम अंकन दाईं ओर से करते हैं तो हम देखेंगे कि जो क्रियात्मक समूह वाला कार्बन है उसे द्वितीय अंक प्राप्त होता है। और हमने जैसा कि नियम में जाना कि हमें अंकन उस तरफ से करना है जिससे प्रतिस्थापी जुड़े हुए कार्बन को कम से कम निम्नतर अंक प्राप्त हो। तो इस तरह से हम इसका अंकन दाईं ओर से करेंगे जिससे क्रियात्मक समूह वाले कार्बन को कम अंक प्राप्त होंगे। इसके बाद बात आती है इन प्रतिस्थापियों का नाम लिखने की। तो अब यहाँ पर हम कह सकते हैं कि यदि हमारे कार्बन श्रृंखला में एक से अधिक प्रतिस्थापी उपस्थित हैं तो हमें ये देखना होगा कि ये जो प्रतिस्थापी हैं उनमें वरीयता क्रम क्या है, क्योंकि सभी क्रियात्मक समूह या जो प्रतिस्थापी हमारे पास उपलब्ध हैं उनसे हम नाम का अंत नहीं कर सकते, इसलिए हमें उनकी वरीयता क्रम देखनी होती है। तो जो सबसे वरीय कार्बन या क्रियात्मक समूह होता है उसके हम नाम का, जो कार्बनिक कंपाउंड है उसके नाम का अंत करते हैं, यानी कि उसे हम अनुलग्न के रूप में लिखते हैं। जबकि जो अन्य क्रियात्मक समूह होते हैं जिनकी वरीयता कम होती है उन्हें हम प्रतिस्थापी यानी कि पूर्व लग्न के रूप में लिखते हैं। तो इस तरह से कोई भी प्रतिस्थापी या क्रियात्मक समूह जब कम वरीय होता है तो वह प्रतिस्थापी के रूप में लिखा जाता है, और जब वह उस श्रृंखला में सबसे वरीय होता है या वरिष्ठ होता है तब वह अनुलग्न या मुख्य क्रियात्मक समूह के रूप में लिखा जाता है। तो यहाँ पर हमें यह जानना आवश्यक है कि कोई भी क्रियात्मक समूह जब पूर्व लग्न के रूप में लिखा जाता है तब उसका नाम क्या होगा, और जब वह अनुलग्न के रूप में लिखा जाता है तब उसका नाम क्या होगा। तो आइए हम कुछ क्रियात्मक समूह का उदाहरण लेते हैं। यहाँ पर सबसे पहले हम देख रहे हैं एल्केन। एल्केन श्रेणी जब होती है, यानी कि जिसमें कि पूरी श्रेणी में सभी कार्बन परमाणु एकल बंध के द्वारा जुड़े होते हैं, तो इनके, इन्हें कभी भी प्रतिस्थापी के रूप में नहीं, हम इसे अनुलग्न के रूप में ही लिखेंगे। और हम जानते हैं इनके लिए जो अनुलग्न होता है वह होता है एन, यानी कि ए एन ई, एन। और इस तरह से जैसे कि हम इसमें उदाहरण ले सकते हैं, मान लीजिए हमारे पास दो कार्बन की श्रृंखला है और इसका सूत्र है सी टू एच सिक्स, तो इसका नाम हो जाएगा एथेन, क्योंकि इसमें दो कार्बन उपस्थित हैं। कार्बन श्रृंखला का अंकन कर लेने के पश्चात अब हम कार्बनिक यौगिक का नाम लिखते हैं। नाम लिखने के लिए भी हम एक क्रम का अनुसरण करते हैं। सबसे पहले प्रतिस्थापियों का नाम लिखा जाता है और उसके बाद हम मूल भाग यानी कि रूट वर्ड लिखते हैं, जिसमें कि कार्बन श्रृंखला में उपस्थित कार्बन का नाम दिया जाता है। उसके पश्चात हम मुख्य क्रियात्मक समूहों को लिखते हैं। यदि हम इसमें और विस्तार करना चाहें तो हम ये कह सकते हैं कि सबसे पहले जो मुख्य प्रतिस्थापी हैं उनको लिखा जाता है और उनको लिखने के लिए हम उनके पूर्व लग्न का इस्तेमाल करते हैं। इसके बाद यदि हमारी कार्बन श्रृंखला चक्रीय होती है तो उसके लिए हम एक पूर्व लग्न उपयोग करते हैं, साइक्लो। तो यदि चक्रीय श्रृंखला है तो साइक्लो शब्द यदि लिखना है तो वह भी रूट वर्ड मुख्य भाग के पहले ही लिखा जाता है। इसके बाद हम लिखते हैं मुख्य भाग।
और मुख्य भाग यानी कि जो कार्बन श्रृंखला है उसमें जितने कार्बन उपस्थित हैं, या हम यह कह सकते हैं कि यह जो कार्बन श्रृंखला है यह किस हाइड्रोकार्बन का व्युत्पन्न है, यह दर्शाने के लिए हम जितने भी कार्बन हैं उनका नाम लिखते हैं। और नाम लिखने के लिए मान लीजिए हम आप जानते हैं कि इनके लिए एक विशेष पूर्व लग्न का उपयोग किया जाता है। जैसे कि मान लीजिए हमारे कार्बन श्रृंखला में केवल एक ही कार्बन है तो हम उसके लिए लिखते हैं मैथ। यदि दो कार्बन है तो उसके लिए एथ, तीन के लिए प्रोप, चार के लिए ब्यूट, पाँच के लिए पेंट, छः के लिए हेक्स, सात के लिए हेप्ट, आठ के लिए ऑक्ट, नौ के लिए नोन और दस के लिए डेक। तो इस तरह से हम रूट वर्ड का चयन करते हैं। और इसके पश्चात हम ये देखते हैं कि हमारी कार्बन श्रृंखला में यदि सभी कार्बन एकल बंध के द्वारा जुड़े हुए हैं तो उसके पीछे अनुलग्न लिखा जाता है एन। यदि यहाँ पर द्विबंध उपस्थित है तो अनुलग्न उसके साथ जुड़ जाएगा इन। यदि ट्रिपल बंध उपस्थित है तो अनुलग्न जुड़ जाएगा आइन। और इसके बाद यदि हमारी क्रिया पूरी श्रृंखला में कोई क्रियात्मक समूह उपस्थित है तो मुख्य क्रियात्मक समूह को हम सबसे पीछे लिखेंगे और उसी के नाम के अनुलग्न के आधार पर हम अपने कार्बनिक यौगिक के नाम का अंत करेंगे। तो इस तरह से मुख्य क्रियात्मक समूह को अनुलग्न के रूप में लिखा जाएगा। अब हम यहाँ पर यह भी बता दें कि कोई क्रियात्मक समूह यदि हमारी कार्बन श्रृंखला में उपस्थित है तो कोई क्रियात्मक समूह कभी प्रतिस्थापी के रूप में भी लिखा जा सकता है या कभी मुख्य क्रियात्मक समूह के रूप में भी लिखा जा सकता है। यह इस बात पर निर्भर करता है कि उस कार्बन श्रृंखला में कितने प्रतिस्थापी हैं और उनका वरीयता क्रम क्या है। तो यहाँ पर सब यदि एक से अधिक क्रियात्मक समूह होते हैं तो हम उनका वरीयता क्रम देखते हैं। जो सबसे वरीय वरिष्ठ क्रियात्मक समूह होता है उसे हम अनुलग्न के रूप में रख लिखते हैं और उसके द्वारा ही हम अपने कार्बनिक यौगिक के नाम का अंत करते हैं। जबकि बाकी के जो कम वरीय क्रियात्मक समूह होते हैं उन्हें हम प्रतिस्थापी के तौर पर लिखते हैं। तो इसलिए यहाँ पर हम हमें यह जान लेना भी जरूरी है कि यदि कोई क्रियात्मक समूह प्रतिस्थापी के रूप में लिखा जा रहा है तो उसे किस तरह से लिखा जाएगा और यदि वह मुख्य क्रियात्मक समूह के रूप में लिखा जा रहा है तब उसका नाम क्या होता है। तो आइए हम जानते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे एल्केन। यदि जैसे कि मैंने बताया हमारी कार्बन श्रृंखला में सभी कार्बन परमाणु या अन्य प्रतिस्थापी सीधी श्रृंखला में उपस्थित हैं या एकल बंध के द्वारा जुड़े हुए हैं, तब वहाँ पर आ, हम इनके नाम का अंत एन के द्वारा करते हैं। जैसे कि हम यहाँ पर उदाहरण ले रहे हैं, दो कार्बन की यदि श्रृंखला है और दोनों ही कार्बन या अन्य जो तत्व हैं वह सिंग एकल बंध के द्वारा जुड़े हुए हैं, तो यहाँ पर दो कार्बन के लिए जो रूट वर्ड होगा वो होगा एथ, और उसके साथ चूँकि यहाँ पर सभी सिंगल बंध हैं इसलिए अनुलग्न जुड़ेगा एन। तो इस तरह से इस दो श्रृंख दो कार्बन वाली जो श्रृंखला है उसका नाम हो जाएगा एथेन। इसी तरह से एथीन, एथीन वो कार्बनिक कंपाउंड जिनमें कि कार्बन कार्बन के बीच कम से कम एक द्विबंध पाया जाता है, और यदि द्विबंध उपस्थित होता है तो यहाँ पर हम उसे भी अनुलग्न के रूप में लिखते हैं। और अनुलग्न के रूप में लिखने के लिए मान लीजिए यहाँ पर सूत्र है सी टू एच फोर, यानी कि दो कार्बन की श्रृंखला है जिसमें कि दोनों ही कार्बन आपस में द्विबंध के द्वारा जुड़े हुए हैं। तो यहाँ पर इनके लिए जो रूट वर्ड होगा वो होगा एथ, और चूँकि इनके नाम के पीछे अनुलग्न क्योंकि द्विबंध है इसलिए नाम के पीछे जो अनुलग्न जुड़ेगा वो होगा ईन, और इस तरह से जो कार्बनिक यौगिक का नाम बनेगा वो हो जाएगा एथीन। इसी तरह से एल्काइन, जब श्रृंखला में कोई भी दो कार्बन आपस में त्रिबंध के द्वारा जुड़े होते हैं तो उन्हें भी हम अनुलग्न के रूप में आइन लिखते हैं। जैसे कि हम यहाँ पर उदाहरण ले रहे हैं सी टू एच टू, यहाँ पर दो कार्बन आपस में त्रिबंध के द्वारा जुड़े हुए हैं और यहाँ पर चूंकि ये दो कार्बन हैं इसलिए रूट वर्ड इनके लिए होगा एथ और इसमें अनुलग्न जोड़ेंगे आइन, और इसलिए ये दो कार्बन वाले त्रिबंध युक्त कार्बन यौगिक का नाम होगा एल्काइन। तो इस तरह से हम देखें हाइड्रोकार्बन की जो श्रृंखला होती है उसमें हम अनुलग्न के रूप में सिंगल बॉन्ड के लिए एन, द्विबंध के लिए ईन और त्रिबंध के लिए आइन अनुलग्न लगाते हैं। इसके बाद हम देखते हैं, मान लीजिए अल्कोहल्स, अल्कोहल जिसमें क्रियात्मक समूह OH समूह, हाइड्रोक्सिल समूह उपस्थित होते हैं। अब ये जो हाइड्रोक्सिल समूह है, यदि ये हाइड्रोक्सिल समूह प्रतिस्थापी के रूप में लिखे जा रहे हैं, मुख्य क्रियात्मक समूह के रूप में नहीं लिखे जा रहे हैं, तब इन्हें हम पूर्व लग्न के रूप में लिखते हैं और पूर्व लग्न के रूप में इसे हाइड्रोक्सी लिखा जाता है। और यदि ये अपनी कार्बन श्रृंखला में मुख्य क्रियात्मक समूह के रूप में लिखे जा रहे हैं तब इसे हम अनुलग्न के रूप में लिखेंगे और इस समय हम यहाँ पर लिखेंगे ओ एल ऑल। उदाहरण के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास एक सूत्र है C two H five O H.
अब यहाँ पर हम देख रहे हैं कि एक ही क्रियात्मक समूह है हाइड्रोक्सिल समूह और यही मुख्य क्रियात्मक समूह है, यानी कि इसे यहाँ पर अनुलग्न के रूप में लिखे जाएगा। अब यहाँ पर रूट वर्ड हम देखें तो रूट वर्ड के लिए यहाँ पर दो कार्बन हैं और इसके लिए रूट वर्ड होगा एथ। और यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जितने भी तत्व हैं वो सभी एकल बंध के द्वारा जुड़े हुए हैं, इसलिए यहाँ पर अनुलग्न लिखा जाएगा एथ एन। और साथ ही साथ यहाँ पर जो मुख्य क्रियात्मक समूह है उसका अनुलग्न जुड़ेगा और ये हो जाएगा ऑल। तो इस तरह से कार्बनिक यौगिक का नाम हो जाएगा एथेनॉल। एक बात हम यहाँ पर और भी स्पष्ट कर दें कि जब भी जो मुख्य कार्बन श्रृंखला होती है उसका अंत, जैसे कि यहाँ पर हम लिख रहे हैं एथेन, इसके नाम में के अंत में ई यानी कि स्वर आ रहा है, और जब भी कोई क्रियात्मक समूह अनुलग्न के रूप में लिखा जा रहा हो और उसके नाम का की शुरुआत भी किसी स्वर यानी कि ए ई आई ओ यू के द्वारा हो रही हो, तो यहाँ पर हम दो स्वरों को एक साथ न लिखकर जो मुख्य कार्बन श्रृंखला है उसके स्वर को विलोपित कर देते हैं और उसके बाद हम उसका नाम लिखते हैं। जैसे कि यहाँ पर हम लें, मान लीजिए मेथेन या मेथेनॉल है, तो यहाँ पर हम देखें कि जो मुख्य हाइड्रोकार्बन है वह मीथेन है, जिसके एक हाइड्रोजन को हम हाइड्रोक्सिल समूह के द्वारा प्रतिस्थापित कर देते हैं, तो हमें जो यौगिक प्राप्त होता है वह है मेथेनॉल। अब जब हम इसके नाम की स्पेलिंग लिखेंगे तो यहाँ पर मेथेन, तो मेथेन के नाम से हम ई हटा देंगे और यहाँ पर जो अनुलग्न ऑल है उसे जोड़ देंगे। तो इस तरह से यहाँ पर जो अल्कोहल सीरीज होगी उन सभी का नाम लिखते समय हम मेथेन यानी कि मुख्य हाइड्रोकार्बन के नाम के अंत से ई हटाकर वो उसके स्थान पर ओ एल ऑल जोड़ देंगे और उस तरह से यौगिक का नाम लिखा जाएगा। इसके बाद हम देखते हैं अन्य क्रियात्मक समूह एल्डिहाइड समूह। एल्डिहाइड समूह आप जानते हैं, इनके लिए जो सूत्र होता है वो होता है सी एच ओ। और इस तरह से जब इसे हम प्रतिस्थापी के रूप में लिखते हैं तो इसे पूर्वलग्न के रूप में लिखा जाएगा और ये पूर्वलग्न इसके लिए होता है फॉर्मिक। और यदि हम इसे अनुलग्न के रूप में लिखते हैं तब ये लिखा जाता है ए एल अल। यहाँ पर हमारे पास उदाहरण है C two H five C H O.
और यह एक एल्डिहाइड कार्बनिक कंपाउंड है। अब इसका नामकरण करने के लिए चूंकि यहाँ पर एक ही क्रियात्मक समूह है, एल्डिहाइड समूह, और इसीलिए हम इसे अनुलग्न के रूप में लिखेंगे और अनुलग्न के रूप में हम लिखेंगे अल या ए एल स्पेलिंग के रूप में। अब जब हम इसे नामकरण करेंगे तो सबसे पहले हम इसमें लिखेंगे कि इसमें कितने कार्बन कंपाउंड हैं, और यहाँ पर चूंकि हमें दिख रहा है तीन कार्बन कंपाउंड हैं और इसीलिए इसके लिए जो रूट वर्ड वो होगा वो हो जाएगा प्रो। और चूंकि इसमें सभी कार्बन एकल बंध के द्वारा जुड़े हुए हैं इसलिए पहला अनुलग्न जुड़ेगा एन, यानी कि प्रोपेन। और साथ ही साथ अब ये जो प्रोपेन है उसके साथ हम मुख्य क्रियात्मक समूह का अनुलग्न जोड़ेंगे, वो है ए एल, और यहाँ पर भी जो ए है वह स्वर है, इसलिए हम प्रोपेन के अंतिम ई को हटाकर उसके स्थान पर हम ए एल जोड़ देंगे और इस तरह से ये जो कंपाउंड है उसका नाम हो जाएगा प्रोपेनल। इसी तरह से और उदाहरण लेते हैं। अब हम ले रहे हैं उदाहरण कीटोनिक समूह का। आप कीटोनिक समूह का की संरचना जानते हैं। इसमें जो एक कार्बन है वह द्विबंध के द्वारा ऑक्सीजन से जुड़ा होता है और इसकी दो संयोजकताएं फ्री होती हैं, मुक्त होती हैं। और इसीलिए चूंकि इनकी संरचना ऐसी है कि इनकी दो संयोजकताएं मुक्त होती हैं तो प्राय जो कीटोनिक समूह होते हैं वह श्रृंखला के मध्य में स्थान पाते हैं। जब ये कीटोनिक समूह प्रतिस्थापी के रूप में जब इन्हें नाम दिया जाता है तो इन्हें ऑक्सो नाम दिया जाता है, और यदि ये मुख्य क्रियात्मक समूह के रूप में लिखे जाते हैं तब इन्हें हम इस अनुलग्न के रूप में लिखते हैं और अनुलग्न होता है ओन। जैसे हम यहाँ पर एक उदाहरण ले रहे हैं C H three C O C H three. जब हम इस कार्बनिक कंपाउंड का नाम करेंगे तो चूंकि यहाँ पर एक ही क्रियात्मक समूह है कीटोनिक समूह, इसलिए हम इनके नाम का अंत, इस कार्बनिक कंपाउंड के नाम का अंत इसी मुख्य क्रियात्मक समूह के अनुलग्न के आधार पर यानी कि ओन के आधार पर करेंगे। तो सबसे पहले चूंकि यहाँ पर हमें दिखाई दे रहा है कि तीन कार्बन परमाणु हैं, तो इन तीन कार्बन परमाणु के लिए जो रूट वर्ड होगा वो होगा प्रोप, और चूंकि यहाँ पर सभी एकल बंध से बंधे हुए हैं इसलिए ये हो जाएंगे प्रोपेन, और यहाँ पर अनुलग्न जब हम जोड़ेंगे तो ये पूरा नाम हो जाएगा प्रोपेनोन। तो इस तरह कार्बनिक कंपाउंड का नाम लिखा जाएगा। इसके बाद हम एक और उदाहरण लेते हैं, यह है कार्बोक्सिलिक अम्ल। और आप जानते हैं जो कार्बोक्सिलिक अम्ल का जो सूत्र होता है, क्रियात्मक समूह का सूत्र, वह है यहाँ पर सी, जिससे कार्बन, एक कार्बन जिससे एक ऑक्सीजन द्विबंध के द्वारा जुड़े होते हैं तथा एक OH समूह जुड़ा होता है एकल बंध के द्वारा, और यहाँ पर कार्बन की एक संयोजकता फ्री होती है।
जब ये क्रियात्मक समूह मध्य में लिखे जाते हैं या पूर्वलग्न के रूप में लिखे जाते हैं तब इन्हें हम कहते हैं कार्बोक्सी, लेकिन जब इन्हें अनुलग्न के रूप में लिखा जाता है तो हम लिखते हैं ओइक अम्ल। जैसे हम यहाँ पर एक उदाहरण ले रहे हैं C H three C O O H, ये एक कार्बनिक कंपाउंड है जिसमें कि मुख्य क्रियात्मक समूह कार्बोक्सिलिक समूह उपस्थित है और कार्बोक्सिलिक समूह मुख्य क्रियात्मक समूह है, इसलिए हम अनुलग्न लिखेंगे ओइक अम्ल। और चूंकि इसमें जो कार्बन है वो दो हैं, इसीलिए, अ, यहाँ पर जो रूट वर्ड होगा वो होगा एथ, और, अ, साथ ही साथ चूंकि एकल बंध है इसलिए हम पूरा लिखेंगे एथ एन, और साथ में हम अनुलग्न जड़ें-, जोड़ेंगे ओइक अम्ल, तो इस तरह से होगा एथेनोइक अम्ल, इस कार्बनिक कंपाउंड का नाम होगा। तो इस तरह से, अ, इस क्रम को ध्यान में रखते हुए हम कार्बनिक कंपाउंड का नाम लिखते हैं। सबसे पहले प्रतिस्थापी का नाम लिखा जाता है, फिर रूट वर्ड यानी कि मुख्य भाग का नाम लिखा जाता है और उसके बाद मुख्य क्रियात्मक समूह के नाम अनुलग्न के रूप में लिखे जाते हैं। इस तरह आपने क्रियात्मक समूह युक्त कार्बनिक यौगिकों का नामकरण करने के सभी नियम जान लिए हैं। तो आइए अब हम अल्कोहल श्रेणी के सदस्यों का उदाहरण लेकर कुछ यौगिकों का नामकरण करते हैं। यहाँ पर हमारे पास अल्कोहल श्रेणी के कुछ सदस्यों के उदाहरण हैं। सबसे पहला आप उदाहरण देख सकते हैं जिसका सूत्र है C H three O H. हम जानते हैं कि ये जो अल्कोहल श्रेणी का सदस्य है वह मूल हाइड्रोकार्बन, एक कार्बन वाले हाइड्रोकार्बन के एक हाइड्रोजन को हाइड्रोक्सिल समूह से प्रतिस्थापित करने के पश्चात प्राप्त हुआ है। तो इसलिए इसका जो जनक हाइड्रोकार्बन है वह है मीथेन, और इसमें जो सम-, क्रियात्मक समूह है वह है हाइड्रोक्सिल समूह। तो इस तरह से इस यौगिक का नाम हो जाएगा मेथेनॉल। अब हमने जाना है कि जब हम यह इस तरह से नाम लिखेंगे तो मेथेन के अंत के ई को हटाकर यहाँ पर अनुलग्न ओ एल जोड़ देंगे और इस तरह से इस कार्बनिक यौगिक का आईयूपीएसी नाम होगा मेथेनॉल। इसी तरह से दूसरा सदस्य है C H three C H two O H, इसका नाम आईयूपीएसी नाम हो जाएगा एथेनॉल। इसी तरह से हम श्रृंखला में आगे बढ़ते जाएं तो यदि तीन कार्बन वाली श्रृंखला है और उसमें क्रियात्मक समूह हाइड्रोक्सिल समूह उपस्थित है तो उसका नाम हो जाएगा प्रोपेनॉल, और इसी तरह से चार कार्बन युक्त यदि श्रृंखला है तो उसका नाम हो जाएगा ब्यूटेनॉल।
ये सभी कंपाउंड बिल्कुल सीधी श्रृंखला वाले हैं। जरूरी नहीं है कि सभी कार्बनिक कंपाउंड सीधी श्रृंखला वाले भी हों। हम जानते हैं कि कार्बनिक कंपाउंड शाखित श्रृंखला, शाखित रूप में या फिर वलय के रूप में भी उपस्थित होते हैं। तो आइए हम कुछ अन्य उदाहरण लेते हैं। यहाँ पर हमारे पास दो उदाहरण आपको दिखाई दे रहे हैं। पहले उदाहरण में आप देख सकते हैं कि पांच कार्बन की एक लंबी श्रृंखला है जिसमें कि मध्य में एक हाइड्रोक्सिल समूह उपस्थित है। इसका नामकरण करने के लिए हम सबसे पहले कार्बन की लंबी श्रृंखला चुनेंगे और कार्बन की लंबी श्रृंखला चुनते समय हम इस बात का ध्यान रखेंगे कि जो क्रियात्मक समूह है वह हमारी श्रृंखला में शामिल हो। तो इस तरह से हम एक लंबी श्रृंखला चुनते हैं जिसमें कि पांचों कार्बन उपस्थित हैं। इसके बाद हम इन कार्बन परमाणुओं का अंकन करेंगे और आप जानते हैं अंकन करते समय हम इस बात का ध्यान रखेंगे कि जो क्रियात्मक समूह है उसे निम्नतर अंक प्राप्त हो। तो इस तरह से हम, चूंकि यहाँ पर जो क्रियात्मक समूह है वह मध्य में उपस्थित है और हमारे पास पांच ही कार्बन हैं, तो यदि हम दाईं ओर या बाईं ओर किसी भी तरह से अंकन करें, क्रियात्मक समूह वाले कार्बन को समान अंक प्राप्त होंगे। तो इस तरह से हम सभी कार्बन परमाणुओं को अंक देते हैं। इसके पश्चात अब हम इसका नाम लिखेंगे। अब हम यहाँ पर देख रहे हैं कि हमारे पास कोई भी प्रतिस्थापी उपस्थित नहीं है, इसलिए हम यहाँ पर मुख्य भाग का नाम लिखेंगे और उसके पश्चात जो हमारा मुख्य क्रियात्मक समूह है उसे अनुलग्न के रूप में लिखेंगे। तो यहाँ पर मुख्य भाग का नाम लिखने के लिए हम कार्बन परमाणुओं की संख्या गिनेंगे। कार्बन परमाणुओं की संख्या पाँच है, इसलिए इसके लिए मुख्य जो रूट वर्ड होगा वो होगा पेंट। और चूंकि सभी कार्बन परमाणु एकल बंध के द्वारा जुड़े हुए हैं, इसलिए पहले यहाँ पर अनुलग्न जोड़ेंगे पेंटेन, और इसके बाद हम जो मुख्य क्रियात्मक समूह है उसे अनुलग्न के रूप में लिखेंगे। हमारा मुख्य क्रियात्मक समूह है हाइड्रोक्सिल समूह, जिससे अनुलग्न के रूप में हम ओ एल ऑल के रूप में लिखते हैं। लेकिन मुख्य क्रियात्मक समूह का अनुलग्न जोड़ने के पहले हम उसकी स्थिति को दर्शाएंगे। स्थिति संख्या के द्वारा दर्शाई जाएगी। अब हम यहाँ पर देख रहे हैं कि जो क्रियात्मक समूह है वह तीसरे नंबर के कार्बन पर जुड़ा हुआ है। तो तीसरे नंबर के कार्बन पर यहाँ पर दर्शाने के लिए हम यहाँ पर इसका नाम लिखेंगे पेंटेन थ्री ऑल। अब यहाँ पर नाम लिखते समय एक और बात ध्यान रखनी है कि जब भी हम कोई शब्द लिखते हैं और उसके बाद अंक लिखते हैं तो उन दोनों के मध्य एक छोटा हाइफन लिखा जाता है। और यदि हम प्रतिस्थापी लिखते हैं और प्रतिस्थापियों की संख्या एक से अधिक होती है तो प्रति प्रतिस्थापी के मध्य में कॉमा लगाया जाता है।
अब यहाँ पर हम दूसरा उदाहरण देखते हैं। दूसरे उदाहरण में हम देख रहे हैं यहाँ पर भी कार्बन परमाणुओं की, पांच कार्बन परमाणुओं की श्रृंखला है, जिसमें कि पहले कार्बन पर एक हाइड्रोक्सिल समूह उपस्थित है। और यहाँ पर फिर से हम कार्बन परमाणुओं का अंकन करेंगे इस तरह कि हाइड्रोक्सिल समूह को निम्नतर अंक प्राप्त हो। अब यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जब हम अंकन करते हैं तो पहले नंबर पर, पहले नंबर के कार्बन पर कार्बो हाइड्रोक्सिल समूह उपस्थित है और इस तरह से हम अंकन करते हैं। यहाँ पर भी पांच ही कार्बन हैं और जो क्रियात्मक समूह है उसकी जो कार्बन संख्या है, उसकी स्थिति संख्या है वह है एक। तो इस तरह से इस कंपाउंड का नाम होगा पेंटेन वन ऑल। यहाँ पर आप ध्यान दीजिए कि हमने यहाँ पर दो उदाहरण देखे। इन दोनों उदाहरणों में क्या आपको कोई समानता दिखाई देती है? आप देख सकते हैं कि इसमें दोनों में ही कार्बन परमाणुओं की संख्या और हाइड्रोजन की संख्या समान है। और यदि आप पूरे गिनते हैं तो इनका जो सूत्र होता है वह है C five H twelve O, क्योंकि दोनों में एक ही ऑक्सीजन उपस्थित है। अब दोनों में ही समान कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन उपस्थित है, यानी कि इनके अणुसूत्र एक दूसरे के समान हैं। तो फिर भिन्नता किस बात की है? भिन्नता है इनमें, इनकी संरचना में। आप देख सकते हैं कि जो क्रियात्मक समूह है एक में तो तीसरे कार्बन पर उपस्थित है, जबकि दूसरे उदाहरण में ये पहले कार्बन पर उपस्थित है। यानी कि यहाँ पर अणुसूत्र समान है लेकिन संरचना भिन्न है, और संरचना में भिन्नता का कारण है क्रियात्मक समूह की अलग-अलग कार्बन पर स्थिति। तो इस तरह से जब हम जानते हैं कि ऐसे कार्बनिक कंपाउंड जिनके अणुसूत्र समान होते हैं लेकिन संरचना सूत्र भिन्न होते हैं, वे आपस में एक दूसरे के संरचनात्मक समावयवी कहलाते हैं। लेकिन यहाँ पर जो संरचना में भिन्नता है वह क्रियात्मक समूह की स्थिति की वजह से है, इसलिए ये दोनों एक दूसरे के स्थिति समावयवी कहलाएंगे। चलिए अब हम एक और उदाहरण लेते हैं। इस उदाहरण में हम देख रहे हैं कि चार कार्बन की एक श्रृंखला है जिसमें कि एक कार्बन पर एक मिथाइल समूह उपस्थित है और एक कार्बन पर हाइड्रोक्सिल समूह उपस्थित है। अब यहाँ पर हम सबसे पहले कार्बन की श्रृंखला चुनते हैं। कार्बन की श्रृंखला जब हम देते हैं तो वहां पर हमें देखना है कि दोनों ही क्रियात्मक समूह और प्रतिस्थापी उस श्रृंखला में शामिल हो जाने चाहिए।
तो इस तरह से कार, चार कार्बन परमाणुओं की हम श्रृंखला चुनते हैं। इसके बाद हम इनका अंकन करेंगे। तो अंकन करते समय हम देखेंगे कि मुख्य क्रियात्मक समूह को कम से कम अंक मिले। तो इस तरह से हम दाईं ओर से इन कार्बन परमाणुओं का अंकन करेंगे। तो यहाँ पर जो हाइड्रोक्सिल समूह है वह जिस कार्बन से जुड़ा है उसे पहला अंक देंगे और बढ़ते हुए हम एक, दो, तीन, चार इस तरह से कार्बन को अंक देंगे। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि जो मिथाइल समूह है वह तीसरे नंबर के कार्बन पर उपस्थित है। आइए अब हम इनका नामकरण करते हैं। तो इस कार्बनिक कंपाउंड में हम देख सकते हैं कि हमारे पास एक प्रतिस्थापी भी है और एक मुख्य क्रियात्मक समूह है। अब इनका नामकरण करने के लिए पहले हम प्रतिस्थापी का नामकरण करेंगे और प्रतिस्थापी का नामकरण करने के पहले हम उसकी स्थिति संख्या भी दर्शाएंगे। तो यहाँ पर मिथाइल समूह तीसरे नंबर के कार्बन पर उपस्थित है, तो हम लिखेंगे तीन, उसके बाद हम छोटा हाइफन लगाएंगे और उसके बाद लिखेंगे मिथाइल, जो हमारे प्रतिस्थापी का नाम है। उसके बाद हम मुख्य भाग लिखेंगे। मुख्य भाग में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर चार कार्बन हैं, इसलिए मुख्य भाग का नाम होगा ब्यूट, और चूंकि इसमें सभी एकल बंध से जुड़े हुए हैं इसलिए हो जाएगा ब्यूटेन। और अब यहाँ पर हम लिखेंगे मुख्य क्रियात्मक समूह को अनुलग्न के रूप में। तो यहाँ पर हाइड्रोक्सिल समूह के लिए अनुलग्न होगा ओ एल ऑल, और इस तरह से यहाँ पर हम उसकी संख्या भी दर्शाएंगे। और संख्या है पहले, चूंकि यह पहले कार्बन पर उपस्थित है तो इसकी स्थिति संख्या होगी एक। तो इस तरह से पूरे कार्बनिक कंपाउंड का नाम हो जाएगा थ्री मिथाइल ब्यूटेनॉल, और इस तरह से हम कार्बनिक कंपाउंड का नाम लिखेंगे। यहाँ पर हम एक और उदाहरण ले रहे हैं। इस उदाहरण में आप देख सकते हैं कि जो मुख्य श्रृंखला है उसमें तीन ही कार्बन दिखाई दे रहे हैं, जबकि बीच में जो कार्बन है उसमें दो प्रतिस्थापी एक ही स्थान पर जुड़े हुए हैं और दोनों प्रतिस्थापी मिथाइल समूह हैं, और साथ ही साथ जो एक कार्बन है उस पर हाइड्रोक्सिल समूह क्रियात्मक समूह जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पर भी हम सबसे पहले अपने नियम को ध्यान में रखते हुए पहले मुख्य श्रृंखला चुनेंगे, और मुख्य श्रृंखला चुनने के बाद जब हम अंकन करेंगे तो उस कार्बन से को पहला अंक देंगे जिससे कि हाइड्रोक्सिल समूह जुड़ा हुआ है। तो इस तरह से हमारी जो मुख्य श्रृंखला है उसमें तीन कार्बन होंगे। दूसरे समूह जो दूसरा कार्बन है उसमें दो मिथाइल समूह जुड़े हुए हैं और जो पहला कार्बन है उसमें एक हाइड्रोक्सिल समूह जुड़ा हुआ है।
अब हम इसका नामकरण करेंगे। हम नामकरण करने के लिए बता दें कि जब हम पहले प्रतिस्थापी का नामकरण करेंगे, और आप देख सकते हैं यहाँ पर प्रतिस्थापी दो हैं, दोनों मिथाइल समूह हैं और दोनों ही एक ही कार्बन से जुड़े हुए हैं। तो इसलिए चूंकि दो है और दोनों एक ही कार्बन से जुड़े हुए हैं, इसलिए उनकी स्थिति को दर्शाने के लिए हम दो जो कार्बन की संख्या है उसे दो बार रिपीट करेंगे। तो यहाँ पर हम लिखेंगे टू टू डाई मिथाइल, चूंकि मिथाइल समूह भी दो है इसलिए हो जाएगा टू टू डाई मिथाइल। और हम बता दें कि यहाँ पर क्योंकि नंबर दो बार रिपीट हुए हैं इसलिए दोनों के मध्य में एक कॉमा आएगा। उसके बाद टू और डाई इनके मध्य में एक हाइफन लिखा जाएगा, तो नाम हो जाएगा टू टू डाई मिथाइल। इसके बाद हमारा जो रूट वर्ड है वो आएगा। रूट वर्ड में मुख्य रूप से तीन कार्बन हैं, तो इन तीन कार्बन के लिए हम रूट वर्ड, अ, यूज करेंगे प्रोप, और चूंकि सभी एकल बंध से जुड़े हुए हैं इसलिए हो जाएगा प्रोपेन। अब उसके बाद हम, अ, जो अनुलग्न लगाएंगे मुख्य क्रियात्मक समूह के लिए वो होगा ऑल, और ऑल लिखने के पहले हम उस क्रियात्मक समूह की स्थिति भी दर्शाएंगे। तो इस तरह से यहाँ पर मुख्य जो नाम हो जाएगा वो होगा two two di methyl propane one ol. तो इस तरह से हमारे कार्बनिक कंपाउंड का नाम लिखा जाएगा। तो आप देख सकते हैं कार्बनिक कंपाउंड का नाम करने के लिए हम आईयूपीएसी सिस्टम को फॉलो करते हैं, और साथ ही साथ जब हम नाम लिखते हैं तो हमेशा पहले प्रतिस्थापी का नाम लिखा जाता है पूर्व लग्न के रूप में, फिर लिखा जाता है मुख्य भाग यानी कि रूट वर्ड, और उसके बाद हम जो मुख्य क्रियात्मक समूह होते हैं उन्हें अनुलग्न के रूप में लिखते हैं। आइए इन्हीं उदाहरणों पर एक बार पुनः विचार करते हैं। जैसे कि आप जानते हैं कि दोनों के अणुसूत्र समान हैं क्योंकि दोनों में ही कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन की संख्या समान है, लेकिन इनकी संरचना में भिन्नता है। आप देख सकते हैं कि जो पहला वाला उदाहरण है उसमें तीसरे नंबर के कार्बन पर एक मिथाइल समूह उपस्थित है, जबकि मुख्य श्रृंखला में चार कार्बन परमाणु हैं, और इसीलिए यह ब्यूटेन कार्बनिक यौगिक या ब्यूटेन हाइड्रोकार्बन का व्युत्पन्न होगा। दूसरे उदाहरण में हम देखते हैं कि मुख्य कार्बन श्रृंखला में तीन ही कार्बन हैं, जबकि इसमें दो कार्बन मिथाइल समूह के रूप में दूसरे कार्बन से जुड़े हुए हैं।
और इसलिए यह प्रोपेन हाइड्रोकार्बन का व्युत्पन्न होगा। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि दोनों ही कार्बनिक यौगिकों के अणुसूत्र तो समान हैं, लेकिन इनकी संरचना में भिन्नता है और इनकी संरचना में भिन्नता का कारण है इनकी श्रृंखला में अंतर। तो ऐसे कार्बनिक यौगिक जिनके अणु समान हो, अणुसूत्र समान हो, लेकिन इनकी संरचना में श्रृंखला का अंतर हो, या हम कहें जिनकी कार्बन श्रृंखला में अंतर पाया जाता है, ऐसे कार्बनिक यौगिक एक दूसरे के श्रृंखला समावयवी कहलाते हैं। चलिए अब हम एक और उदाहरण देखते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये कार्बोक्सिलिक समूह युक्त कार्बनिक यौगिक के उदाहरण हैं। पहले उदाहरण में आप देख रहे हैं कि इसमें मुख्य कार्बन श्रृंखला में चार कार्बन हैं तथा जो पहला कार्बन है वह कार्बोक्सिलिक समूह के रूप में उपस्थित है, क्योंकि हम जानते हैं कि जो कार्बन युक्त क्रियात्मक समूह होते हैं उनके कार्बन को ही श्रृंखला में प्रथम अंक दिया जाता है। और दूसरे उदाहरण में हम देख रहे हैं कि यहाँ पर तीन ही मुख्य श्रृंखला में तीन ही कार्बन है और जिसमें जो पहला कार्बन है वह कार्बोक्सिलिक समूह के रूप में उपस्थित है, लेकिन साथ ही हम ये देख रहे हैं कि इसमें जो दूसरा नंबर का कार्बन है उससे एक मिथाइल समूह जुड़ा हुआ है। आप यदि नंबर काउंट करें तो यहाँ पर देखेंगे कि इन दोनों के ही अणुसूत्र समान हैं, दोनों में ही कार्बन की संख्या चार है, हाइड्रोजन की संख्या आठ है और ऑक्सीजन की संख्या दो है। लेकिन यहाँ पर हम देख रहे हैं कि दोनों की संरचना भिन्न-भिन्न है। यदि हम इनका नामकरण करें तो पहले वाले उदाहरण कार्बनिक यौगिक का नाम होगा, क्योंकि इसकी कार्बन श्रृंखला में चार कार्बन हैं, इसलिए यह ब्यूटेन का व्युत्पन्न होगा। और इस तरह से, और चूंकि इसका जो पहला कार्बन है वो कार्बोक्सिलिक अम्ल के रूप में है और इससे हम कार्बनिक यौगिक के नाम का अंत करेंगे और इसे अनुलग्न के रूप में लिखेंगे और कार्बन, कार्बोक्सिलिक समूह को अनुलग्न के रूप में लिखा जाता है ओइक एसिड। तो इस तरह से यहाँ पर कार्बनिक यौगिक का नाम हो जाएगा ब्यूटेनोइक एसिड। अब दूसरे वाले कार्बनिक यौगिक को हम देखते हैं, चूंकि यहाँ पर दूसरे नंबर के कार्बन पर एक मिथाइल समूह प्रतिस्थापी के रूप में उपस्थित है, तो पहले हमें प्रतिस्थापी का नाम लिखना होगा, साथ ही साथ लिखने के पहले हम उसकी स्थिति, कार्बन स्थिति संख्या को भी दर्शाएंगे। और इस तरह से यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जो इसकी मुख्य कार्बन श्रृंखला है इसमें तीन ही कार्बन है और इसलिए यह प्रोपेन का व्युत्पन्न होगा और साथ ही साथ इसमें अनुलग्न हम जोड़ेंगे ओइक एसिड। तो इस तरह से इस कार्बनिक यौगिक का नाम होगा टू मिथाइल प्रोपेनोइक एसिड।
अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक की कार्बन श्रृंखला में एक मिथाइल समूह उपस्थित है, जबकि दूसरे के में नहीं, लेकिन दोनों में ही क्रियात्मक समूह समान है। तो आप, आप ये बताइए कि ये दोनों समावयवी, क्योंकि इनके अणुसूत्र समान हैं, ये स्थिति समावयवी हुए या क्रियात्मक समावयवी? यहाँ पर हम देख सकते हैं कि चूंकि इनमें क्रियात्मक समूह दोनों में समान है और उनकी स्थिति भी समान है, दोनों ही पहले नंबर के कार्बन पर उपस्थित हैं और इसीलिए ये एक दूसरे के स्थिति समावयवी नहीं होंगे। लेकिन हम देखते हैं कि इनकी श्रृंखला में अंतर है, इसलिए ये दोनों ही एक दूसरे के श्रृंखला समावयवी कहलाएंगे। चलिए, यहाँ पर आपने बहुत सारे कार्बनिक यौगिकों की संरचना देखकर उनका नामकरण करना सीख लिया है। आइए अब हम कुछ ऐसे उदाहरण लेते हैं जिसमें हमें कार्बनिक यौगिक के नाम दिए होंगे और अब हम उनकी संरचना बनाएंगे। जैसे पहले उदाहरण हम लेते हैं, हमें दिया गया है ब्रोमोपेंटेन। इस कार्बनिक यौगिकों की हमें संरचना बनानी है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर जो भी क्रियात्मक समूह या प्रतिस्थापी होगा उसकी पहचान करेंगे। तो यहाँ पर जो क्रियात्मक समूह है वह है ब्रोमो, जिसे हम बी आर संकेत के द्वारा लिखते हैं। इसके बाद हम देखेंगे कि यह किस हाइड्रोकार्बन का व्युत्पन्न है, यानी कि इसमें कार्बन परमाणु की संख्या क्या है। तो जैसा कि आप नाम से देख सकते हैं, इसमें लिखा हुआ है पेंटेन, यानी कि यह पांच कार्बन वाले कार्बनिक यौगिक का व्युत्पन्न है। तो इस तरह से इसकी संरचना बनाने के लिए सबसे पहले हम पांच कार्बन परमाणुओं को एक एकल बंध के द्वारा लिखेंगे और इसके बाद यहाँ पर चूंकि लिखा है ब्रोमो और ब्रोमो की संख्या दर्शाई नहीं गई है, और जब नाम में संख्या न दर्शाई गई हो तो समझना चाहिए कि जो क्रियात्मक समूह है वह पहले नंबर के कार्बन पर जुड़ा हुआ है। तो पहले नंबर के कार्बन पर हम बी आर को एक बंध के द्वारा जोड़ देंगे और इसके बाद जितने भी कार्बन हैं उनकी सभी की संयोजकता हाइड्रोजन के द्वारा पूरी करेंगे और इस तरह से हमें ब्रोमोपेंटेन की यह संरचना प्राप्त हो जाएगी। चलिए अब दूसरा उदाहरण लेते हैं। दूसरा एग्जाम्पल है हमारे पास हेक्सेनल। यहाँ पर भी हम देखेंगे कि क्रियात्मक समूह चूंकि अंत में आ रहा है और इसके लिए लिखा हुआ है अल, और हम जानते हैं कि जो अल अनुलग्न है वह एल्डिहाइड समूह के लिए लिखा जाता है। साथ ही साथ चूंकि इसमें हेक्सेन लिखा हुआ है, इसका मतलब है कि इसकी कार्बन श्रृंखला में छह कार्बन परमाणु होंगे, तो इसलिए सबसे पहले हम छह कार्बन परमाणु की श्रृंखला बनाएंगे।
अब हम यहाँ पर देख रहे हैं कि जो एल्डिहाइड समूह है उसमें स्वयं भी एक कार्बन होता है और हम जानते हैं कि जब कार्बन क्रियात्मक समूह में एक कार्बन हो और उस स्थिति में हम इसके कार्बन को ही पहला अंक देते हैं। तो यहाँ पर जो हमने छह कार्बन की श्रृंखला बनाई है उसके पहले कार्बन को ही एल्डिहाइड समूह में परिवर्तित कर देंगे। और इसके बाद चूंकि हमारे पास और कोई भी प्रतिस्थापी नहीं है, इसलिए बाकी के सभी जो कार्बन हैं उनकी सारी संयोजकता हम हाइड्रोजन के द्वारा पूरी कर देंगे और इस तरह से हेक्सेनल कंपाउंड की संरचना हमें प्राप्त हो जाएगी। एक और उदाहरण देखते हैं। यहाँ पर हमारे पास उदाहरण है ब्यूटेनोन। यहाँ पर भी आप देखकर समझ सकते हैं कि क्योंकि यह ब्यूटेन का डेरिवेटिव है इसलिए इसकी कार्बन श्रृंखला में चार कार्बन होंगे। साथ ही साथ इसमें जो अनुलग्न है वह है ऊन। इसका मतलब है कि यहाँ पर कीटोनिक समूह क्रियात्मक समूह के रूप में उपस्थित है। तो यहाँ पर और हम ये भी जानते हैं कि जो कीटोनिक समूह होते हैं वो श्रृंखला के मध्य में स्थान पाते हैं। तो इस तरह से हम पहले चार कार्बन की श्रृंखला बनाएंगे और उसके बाद दूसरे या तीसरे कार्बन पर, क्योंकि जिधर क्रियात्मक समूह होगा उधर से ही हम कार्बन श्रृंखला की शुरुआत करेंगे। और यदि हम दाईं तरफ से शुरुआत करें तब भी दूसरे नंबर के कार्बन पर यदि हम कीटोनिक समूह को रखते हैं तो वह दूसरा अंक उसे दिया जाएगा। यदि दाईं ओर से लिखते हैं तो भी हमें दूसरे नंबर के कार्बन पर ही कीटोनिक समूह को रखा जाएगा। इस तरह से यहाँ पर हमें संरचना प्राप्त हो जाएगी और जिसमें कि दूसरे नंबर के कार्बन पर कीटोनिक समूह सी डबल बॉन्ड ओ समूह उपस्थित होगा और बाकी के जितने भी कार्बन हैं उन्हें उनकी संयोजकता को हम हाइड्रोजन के द्वारा पूरी कर देंगे और इस तरह से हमें ब्यूटेनोन कंपाउंड की संरचना प्राप्त हो जाएगी। एक और उदाहरण देखते हैं। यहाँ पर इस कंपाउंड का नाम है टू हाइड्रोक्सी पेंटेनोइक अम्ल। अब यहाँ पर हम देख रहे हैं कि पेंटेनोइक अम्ल लिखा हुआ है। इसका मतलब है कि यहाँ पर क्रियात्मक समूह, मुख्य क्रियात्मक समूह के रूप में ओइक अम्ल यानी कि कार्बोक्सिलिक समूह उपस्थित है और साथ ही साथ यहाँ पर प्रतिस्थापी के रूप में द्वितीय कार्बन पर हाइड्रोक्सी समूह भी उपस्थित है। और चूंकि यहाँ पर बीच में आपको जो रूट वर्ड है वह है पेंटेन, इसका मतलब यह है कि हमारा जो कार्बनिक यौगिक है वह पांच कार्बन श्रृंखला वाले हाइड्रोकार्बन का व्युत्पन्न है। तो सबसे पहले हम पांच कार्बन की लंबी श्रृंखला बनाएंगे और इसका जो प्रथम कार्बन होगा उसे ही हम कार्बोक्सिलिक समूह के रूप में लिखेंगे।
अब यहाँ पर चूंकि जो प्रतिस्थापी है हाइड्रोक्सी समूह, हाइड्रोक्सी समूह यानी कि OH समूह, इसका स्थान दिया गया है दो, तो इसे हम जो ओइक अम्ल या कार्बोक्सिलिक समूह है उसके बाद वाले कार्बन पर इसे, इससे हम हाइड्रोक्सी समूह को जोड़ देंगे। अब इसके बाद कार्बन की जितनी भी संयोजकता है उसे हम हाइड्रोजन के द्वारा पूरी करेंगे और इस तरह से हमें जो संरचना प्राप्त हो जाएगी वह होगी टू हाइड्रोक्सी पेंटेनोइक अम्ल। तो इस तरह से आपने बहुत सारे उदाहरणों के द्वारा नाम से संरचना बनाना और संरचना से कार्बनिक कंपाउंड का नाम लिखना सीख लिया है। आइए अब हम कार्बनिक यौगिकों की कुछ रासायनिक अभिक्रिया के बारे में जानते हैं।